नमस्कार दोस्तों, तो हम यूपीपीसीएस के लिए CSAT के विगत वर्षों के प्रश्न को सॉल्व कर रहे थे। तो 2012 और 13 का हमने सामान्य हिंदी के सारे प्रश्नों का फास्ट रिवीजन कर लिया है और अब हम इस वीडियो में 2014 और 2015 का जो हिंदी के प्रश्न आए थे उसका फास्ट रिवीजन करेंगे। तो देखिए, पहले प्रश्न में लिखा हुआ, निम्नलिखित में से कौन सा एक शब्द तद्भव नहीं है? तो विकल्प ए जो है तस्कर, ये तद्भव नहीं है। क्यों? क्योंकि तस्कर अरबी शब्द होता है, तो इसलिए ये तद्भव नहीं है। लेकिन हमारे लिए महत्वपूर्ण ये है जानना कि किसे कहते हैं तत्सम शब्द और किसे कहते हैं तद्भव शब्द, यानी पहचानने का तरीका क्या है। तो देखिए, तत्सम का मतलब होता है उसके समान, मतलब किसके समान? संस्कृत के समान। जो शब्द संस्कृत में प्रयोग जैसे हो रहे थे ना, वैसे ही बिना परिवर्तन के आज भी हिंदी में प्रयोग हो रहे हैं, तो उसे तत्सम शब्द कहते हैं। जैसे नारी, नारी संस्कृत में भी होता है और हिंदी में भी नारी का प्रयोग कर रहे हैं। राष्ट्र, राष्ट्र का प्रयोग संस्कृत में भी होता था और ठीक वैसे ही बिना परिवर्तन के आज हिंदी में हम प्रयोग कर रहे हैं। उसी तरीके से और भी उदाहरण हो सकते हैं, जैसे कि रवि हो गया, सीमा हो गया, तो ये सब सारी चीज़ें संस्कृत में जैसे हो रही थी वैसे ही हिंदी में हो रही है, तो इसे कहेंगे तत्सम शब्द। यहाँ पर भी देखिए कुछ कुछ लिखा हुआ है, पर्ण, हस्त, अंधकार। अब तद्भव क्या होता है? तद्भव का मतलब होता है उससे, किससे? मतलब जो तत्सम के शब्द से ही निकले हुए हैं लेकिन परिवर्तन के साथ हैं, तो उसे हम कहेंगे तद्भव शब्द। जैसे क्या, देखिए, हस्त का आज हम हाथ के रूप में प्रयोग करते हैं शब्द, अंधकार को अब हम अंधेरा कहते हैं, परिवर्तन हो गया, लेकिन निकला कहाँ से? अंधेरा से ही, अंधकार से ही निकला है। पर्ण जिसे कहते थे उसे आज हम पत्ता कहते हैं। तो ये सब शब्द जो संस्कृत के शब्द थे लेकिन उसमें परिवर्तन होकर आज यूज हो रहे हैं, तो इसे तद्भव कहते हैं। दो बात याद रखिए सिर्फ, एक ये कि संस्कृत के हूबहू शब्द का आज हिंदी में प्रयोग कर रहे हैं वो तत्सम हो गया, और संस्कृत के शब्दों में अगर कुछ परिवर्तन करके प्रयोग हम लोग कर रहे हैं हिंदी में तो वो तद्भव हो गया, ठीक है। और एक पॉइंट और कि तस्कर एक अरबी शब्द है, क्या पता यही आ गया तो फिर बल्ले बल्ले हो जाएगी। नाइनटीन नंबर देखिए क्या लिखा हुआ है, अलमारी किस विदेशी भाषा का शब्द है? तो वैसे तो अलमारी पुर्तगाली भाषा का शब्द है, एकदम पिन पॉइंट याद रखिए, लेकिन दो चार पांच शब्द और मैंने रिसर्च किया है आपके लिए। देखिए, अ से तीन शब्द है जो पुर्तगाली शब्द है। अ से अलमारी जिसमें हम लोग कपड़ा वगैरह रखते हैं, अलकतरा और आलपीन, आलपीन मतलब पीन जिसमें महिलाएं साड़ी को बढ़िया से रोकने के लिए यूज करती हैं। तो अलमारी, अलकतरा और आलपीन ये तीनों शब्द हो गए अ से जो पुर्तगाली शब्द हैं। उसके बाद बाल्टी जिसमें हम लोग नहाते हैं, बाल्टी, फीता, तंबाकू, ये तीन शब्द और हैं जो हो गए पुर्तगाली। तो अलकतरा, अलमारी, अल्पीन, बाल्टी, फीता, तंबाकू, ये छः शब्द हैं पुर्तगाली हैं। वीडियो पॉज करके हो सके तो लिख लीजिए आप, तो अच्छा रहेगा, याद मतलब अवचेतन मन तक चला जाएगा। अब देखिए 91, द्विज के अनेकार्थी शब्दों में से निम्नलिखित में से कौन सा एक शब्द नहीं आता है? तो देखिए द्विज का मतलब होता है पता है क्या, जो दो बार जन्म लेता है ना उसे द्विज कहते हैं। जैसे क्या, जैसे हमारा दांत होता है ना, तो दांत पहले क्या होता है, पहले दूध का दांत होता है वो टूट जाता है, फिर दूसरा दांत आता है, तो दांत हमारा क्या हुआ, द्विज हुआ। तो इसीलिए इसका आंसर हो जाएगा, पूछ रहा है द्विज शब्द कौन नहीं है, तो विदेह जो है द्विज शब्द नहीं है, द्विज शब्द नहीं है। क्यों? क्योंकि विदेह का अर्थ होता है बिना देह वाला, यानी बिना शरीर वाला, तो द्विज तो हो ही, जिसके पास देह ही नहीं है तो शरीर ही नहीं है तो द्विज कैसे हो सकता है, तो डी इसका आंसर हो गया। द्विज होता कौन कौन है? ब्राह्मण, दात और पक्षी, ये सबको द्विज कहते हैं। अब 92 देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा तत्पुरुष समास का उदाहरण है? तो देखिए उदाहरण नहीं है पूछ रहा है, तो आजन्म जो शब्द है विकल्प नंबर सी, इसका ये आंसर होगा, क्योंकि यह तत्पुरुष समास नहीं है। तो तत्पुरुष समास है कौन? राजकुमार, यज्ञवेदी, ग्रामवासी, ये तत्पुरुष समास है। लेकिन क्या हमारे लिए महत्वपूर्ण ये विकल्प के विकल्प के शब्द हैं? नहीं, हमारे लिए महत्वपूर्ण है कि हम ये सीखें कि तत्पुरुष समास किसे कहते हैं, और ये जो आजन्म है ये अव्ययीभाव समास है। तो कैसे पहचानेंगे अव्ययीभाव समास और तत्पुरुष समास को? देखिए मैं एक थोड़ा सा एक शब्द बताता हूँ। एक होता है फर्स्ट पद, ठीक है, और एक होता है सेकेंड पद। अरे सेकेंड पद को ही बहुत लोग पता है क्या कहते हैं, उत्तर पद, और फर्स्ट पद को बोलते हैं पूर्व पद। तो इन सब पचड़ों में नहीं पढ़ना है, सेकेंड पद, सेकेंड पद और पूर्व पद ये सब मेंस की बात है, सिर्फ पहचानना सीख लेते हैं। देखिए पहले पद में अगर विशेषण हो, विशेषण तो आप जानते ही होंगे, विशेषण का मतलब जो विशेष विशेषता बताए, और दूसरे पद में विशेष्य हो, विशेष का मतलब जिसकी विशेषता बताई जा रही है, ठीक है। जैसे मैं एक उदाहरण देता हूँ, राम लंबा है, लंबा क्या हो गया? विशेषण। किसकी विशेषता बता रहा है? राम की, तो राम हो गया विशेष्य। तो मैं क्या बताना चाह रहा हूँ, अगर दो शब्द है, दो में मतलब एक शब्द है उसमें दो पद है, जैसे कि देखिए लेते हैं ग्रामवासी, ये जो उदाहरण है ना इसी से लेते हैं, ग्रामवासी, ठीक है, ग्राम और वासी। तो देखिए ग्रामवासी में दो पद है ना, ग्राम हो गया प्रथम पद और वासी हो गया द्वितीय पद। तो वासी तो और भी होते हैं, नगरवासी, शहरवासी होते ही हैं, लेकिन ये वासी जो है ये ग्रामवासी है, तो ग्राम इसकी विशेषता हो गई, विशेषता हो गई ग्राम, ठीक है। और किसकी विशेषता है ये? वासी की, तो वासी क्या हो गया? विशेष्य हो गया, ठीक है। तो हम यही बताना चाह रहे हैं आपको कि देखिए जो पहला पद होगा अगर विशेषता हो और दूसरे दूसरा पद वो जो हो वो विशेष्य हो तो उसे हम तत्पुरुष समास कहेंगे। और एग्जाम्पल से पहचानते हैं। देखिए लिखा हुआ है ना इसमें बी में यज्ञ वेदी, तो देखिए यज्ञ क्या है? यज्ञ और वेदी, दो शब्द हो गया, यज्ञ और वेदी। तो गौर से देखिए वेदी तो और भी होते हैं, जैसे मंडप, शादी के मंडप का वेदी होता है, तो वेदी विशेष्य है और यज्ञ इसकी विशेषता है, क्योंकि ये वेदी वैसा वैसा नहीं, यज्ञ वाली वेदी है, ऐसा बोला जा रहा है, यज्ञ वाली वेदी। तो यज्ञ यहाँ पर विशेषता हो गया, किसकी विशेषता? वेदी की विशेषता, ये विशेष हो गया। तो बस आपको सिर्फ और सिर्फ दो बात याद रखनी है, ये कि पहला पद क्या होना चाहिए? विशेषण, और दूसरा पद क्या होना चाहिए? विशेष्य। इससे काम चल जाएगा, आ जाएगा। अब एक और है अव्ययीभाव समास। अव्ययीभाव समास को कैसे हम पहचानेंगे? तो ये तो और इजी है। आपको अव्यय शब्द याद है? अव्यय किसे कहते हैं? देखिए मैं बताता हूँ। जैसे आपने देखा होगा अव्यय शब्द, एक मिनट थोड़ा सा, तो जैसे अव्ययी शब्द आपने देखा होगा कि यथा लिखा रहता है, अव्ययी मतलब जिसमें विकार उत्पन्न नहीं होता है। पिछले वीडियो में मैंने विकार, विकारी या विकारी बताया था, प्रति, आ, है ना, अनु, और क्या हो सकता है, यथा, ये तो लिख ही दिया हूँ, भर। तो देखिए ये सब सारे अव्ययी शब्द हैं। अव्ययी शब्द इसमें विकार नहीं। अब जैसे विकार का मतलब बताया था ना कि लड़का है तो उसको लड़के बना सकते हैं, लेकिन यथा को क्या बनाएंगे, यथे, ऐसा हो सकता है नहीं। प्रति है तो प्रते, ऐसा तो नहीं बना सकते। तो ये सब सारे अव्ययी शब्द हैं, तो ध्यान रखिए। अभी पद बता दिया हूँ, पहला पद दूसरा पद। तो अगर पहला पद में अव्ययी शब्द रहे, अव्यय शब्द रहे, PDF दिया हुआ है, आप उसको प्रिंट आउट करा करके चाहे कैसे भी इसको लिख लीजिएगा वहाँ पे। पहला स-, पहला सिर्फ अव्यय शब्द हो तो उसको हम क्या कहेंगे, उसको हम कहेंगे वो अव्यय वाला है, मतलब शब्द, अव्ययी भाव समास वाले शब्द हैं। तो आजन्म मतलब जन्म तक, तो आ यहाँ पर क्या है, अव्यय शब्द है, इसलिए यहाँ पर क्या हो गया, अव्ययी भाव समास ये हो गया। और भी उदाहरण आप ले सकते हैं, जैसे कि प्रतिदिन, तो प्रति क्या है, अव्यय शब्द है, तो पहला पद अव्यय हो गया, इसलिए वो, वो मतलब अव्ययी भाव समास हो जाएगा। तो ऐसे ही करके और एग्जाम्पल आप देख सकते हैं। बस अभी दो बातें बताया हूँ, फिर से लास्ट में दोहरा देता हूँ। देखिए मैंने बोला तत्पुरुष समास में पहला पद विशेषण और दूसरे पद विशेष्य होने चाहिए, वो तत्पुरुष समास होगा। दूसरा बात मैंने बोला है अव्ययी भाव समास में सिर्फ पहला पद देखिए, काम आपका चल जाएगा, पहला पद होना चाहिए अव्ययी वाले शब्द, जैसे कि प्रति मिल जाएगा, यथा मिल जाएगा, आ मिल जाएगा, अनु मिल जाएगा, भर मिल जाएगा। जैसे भर पेट, तो भर का भरे थोड़ी बना सकते हैं, तो भर यहाँ पर अव्यय शब्द है। अब आते हैं आगे की तरफ। देखिए अगर आपको न समझ में आए तो कोई बात नहीं, तनाव नहीं लेने की ज़रूरत है। आप पता है क्या कीजिए, आप इसको लिख लीजिए कि हाँ मुझे समास पढ़ने हैं अच्छे से। देखिए मेंस भी तो देना ही है आपको, तो मेंस भी देना है और समास महत्वपूर्ण है। देख रहे हैं हर साल पूछ रहा है समास, संधि, क्रिया से प्रश्न, तो इसको अच्छे से कंप्लीट कर लीजिए। मेरा ये सुझाव है आपको, आपके शुभचिंतक होने के नाते। देखिए 93 क्या है, सिर से पानी गुजर जाना, मुहावरे का उपयुक्त अर्थ क्या है? तो इसका अर्थ होता है सहनशीलता की सीमा टूट जाना, इसे ही मुहावरे में प्रयोग करते हैं, सिर से पानी गुजर जाना। कि नहीं कहते हैं कि अब सिर से पानी ऊपर चल जा रहा है, वही वाली बात है यहाँ पे। अब नेक्स्ट देखिए, ग्रस्त का विपरीतार्थक शब्द क्या है? तो ये तो याद करने वाली चीज़ है, विपरीतार्थक शब्द जितना देखेंगे, ग्रस्त का मतलब होता है मुक्त, कुछ और शब्द है इसको देख लेते हैं। ग्रस्त का विलोम होता है मुक्त, सुप्त का जागृत, लुप्त का प्रकट और ग्राह्य का त्याज, ये विलोम शब्द है। 95, राम लक्ष्मण से पत्र लिखवाता है, इस वाक्य में क्रिया का कौन सा रूप है? निम्नलिखित में से सही उत्तर चुनिए। तो इस, इसका आंसर तो वैसे होगा प्रेरणार्थक क्रिया है। अब कैसे पहचानेंगे प्रेरणार्थक क्रिया कौन है? तो देखिए काम क्या हो रहा है, क्रिया क्या है, लिखवाता है, लिखना काम हो रहा है। कौन लिख रहा है? लक्ष्मण। क्या अपने लिए लिख रहा है? नहीं, राम के लिए लिख रहा है, क्योंकि लिखा हुआ है राम लक्ष्मण से पत्र लिखवाता है।
तो ध्यान रखिए, क्रिया हो रहा है और कर्ता कर रहा है, लेकिन कर्ता अपने लिए नहीं कर रहा है, किसी और के लिए कर रहा है, किसी और की प्रेरणा से कर रहा है, तो उसके बोलते हैं प्रेरणार्थक क्रिया। जैसे देखिए व्याख्या में लिखा हुआ है ना, राम लक्ष्मण से पत्र लिखवाता है, अर्थात राम लक्ष्मण के लिए प्रेरणार्थक है, अतः यह प्रेरणार्थक क्रिया हो गया, यानी कि राम से प्रेरणा लक्ष्मण को मिल रही है पत्र लिखने की। अब 96 देखिए, आयो शब्द निम्नलिखित में से किस बोली का है? तो ये ब्रज भाषा की बोली है आयो। 97 मूक का विलोम क्या है? तो मूक का बाचाल, मूक मतलब गूंगा और बाचाल का मतलब बोलने वाला। आपने सुना ही होगा ना वो मंत्र का लाइन, मूकम करोति वाचालम पंगुम लंघयते गिरिम, तो वही है मूकम, मतलब मतलब मूक का वाचाल। ये ये शब्द पिछले वाले में भी था विकल्प के रूप में। 98 देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य शुद्ध है? तो सिर्फ शुद्ध पढ़ देते हैं, कृपया पत्रोत्तर शीघ्र दें। अब इसका वही मैंने बताया था, इसको कैसे सीखते हैं, तो जो है ना बस शुद्ध वाले को सिर्फ लिख लीजिए, कॉपी पे लिख दे देंगे तो प्रैक्टिस हो जाएगा इससे। 99 किस शब्द की वर्तनी शुद्ध है? तो अत्यधिक, डी नंबर ऑप्शन है। अब इसको फिर सिर्फ वही तरीका है, जो शुद्ध है सिर्फ उसको लिखिए। अब यहाँ पर वर्तनी और शुद्धि लिखा हुआ, तो जो जो है ना शुद्ध शुद्ध, पेन उठाइए, मैं बोल देता हूँ, आप लिखिए। देखिए लिखा हुआ है अत्यधिक, तो अ आधा त य ध पर छोटी की मात्रा है और क है, तो अत्यधिक हो गया ऐसे। इसी तरीके से जो भी इसमें है वो लिख लीजिएगा व्याख्या में, अधीन, व्यवहारिक, मिष्ठान, अत्यधिक। ध्यान रखिए गलत वाला मत लिखिएगा क्योंकि वो भी दिमाग पर चला जाएगा, सिर्फ शुद्ध वाला लिखिए। दो दो बार लिख लेंगे तो बहुत है। टेन हंड्रेड नंबर क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा किरण का पर्यायवाची शब्द नहीं है? तो किरण का पर्यायवाची शब्द पुष्कर नहीं है, विकल्प सी इसका आंसर होगा। क्यों? क्योंकि पुष्कर का मतलब होता है तालाब, पुष्कर बोल लीजिए, तड़ाग बोल लीजिए, सरोवर बोल लीजिए, तीनों का मतलब तालाब होता है। जबकि किरण का पर्यायवाची क्या है? रश्मि, दीप्ति, मरीचि, ये सब किरण का पर्यायवाची है। तो 2014 का ये समाप्त हो गया। अब आते हैं 2015 वाले में। तो देखिए क्या लिखा हुआ है, निम्नलिखित में से कौन निश्चल का अर्थ नहीं है? तो निश्चल का मतलब होता है जो नहीं चलता है, मतलब जो अपने स्थान से ना हिल सके उसको निश्चल कहते हैं। तो देखिए जो आप पहला विकल्प है जो अपने स्थान से हिल ना सके, तो ये तो है ही अर्थ, जबकि पूछ रहा है जो नहीं है। स्थिर, तो वही स्थिर होता है, इसलिए ये भी है अर्थ। अचल, अचल संपत्ति बोलते हैं ना, अचल मतलब जो नहीं चलता हो, तो अचल संपत्ति जैसे ज़मीन, मकान, ये सब सारे अचल संपत्ति होते हैं, जो मतलब जो नहीं चलता हो। तो ये तीनों तो हैं, लेकिन निश्चित जो है ये निश्चल का अर्थ नहीं है, इसलिए विकल्प डी इसका आंसर हो जाएगा। अब आते हैं एटी सेवन में, क्या लिखा हुआ है, कलेजे पर सांप लोटना मुहावरे का अर्थ है। तो कलेजे पर सांप लोटना मतलब ईर्ष्या से जल उठना, इसको क्या कहते हैं? कलेजे पर सांप लोटना मुहावरा। देख रहे हैं मुहावरा से पूछ ही रहा है। अब जो पिछले वाले वर्ष में किए थे ना उसको थोड़ा सा शॉर्ट रिवीजन कर लेते हैं। जैसे एक आया था सिर से पानी गुजर जाना, तो सहनशीलता की सहनशीलता की सीमा टूट जाना को बोल के रूप में यूज करते हैं, सिर से पानी गुजर जाना।
एक आया था आंखें में गड़ना, आंखों में गड़ना, तो वस्तु को पान, पाने की उत्कट लालसा रखना, उसको बोलते हैं आंखों में गड़ना, तो मुहावरा। अच्छा, एक लोकोक्ति भी आया था ना शायद 2012 में, वो क्या था, ओटन लगे कपास, ऐसा कहता, आए थे हरिभजन को ओटन लगे कपास, तो मतलब किसी और काम से आए थे और करने लगे कोई और, और काम, तो ये भी शॉर्ट रिवीजन हो गया। अब 88 यथारुचि में समास है, देखिए फिर आ गया। अब देखिए यथारुचि है, अब आपसे ही मैं पूछता हूँ, अब बताइएगा। देखिए मैं लिख रहा हूँ यथा रुचि, अब आप खुद आंसर तो समझ में आ ही गया होगा, नहीं आया तो अब आ जाएगा। यथा फर्स्ट पद हो गया और रुचि दूसरी पद हो गया, सेकेंड पद। अब बताइए यथा कौन सा ये शब्द है, आप गौर से देखिए, यथा अव्यय शब्द है क्योंकि इसमें कोई विकार नहीं उत्पन्न हो सकता है, तो जिस जो पहला पद अव्यय हो तो उसको कौन सा बोलेंगे समास, अव्यय भाव समास, सिंपल। तो इसका देखिए है सी नंबर अव्यय भाव समास। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ भी है कि यथारुचि में प्रथम पद अव्यय है, तो बस यही इसका पहचान है। आसान है, कोई ज़्यादा हार्ड नहीं है, लेकिन फिर भी थोड़ा रिसर्च वे में अगर नोट्स नहीं बना हुआ ना तो कोई चिंता की बात नहीं है, यूट्यूब पे बहुत छोटे छोटे वीडियो पड़े हुए हैं, उसको ज़रूर देख लीजिए, दो तीन ऐसे ही देख लिया। 89 स्थावर का विलोम शब्द है, तो स्थावर का विलोम होता है जंगम। और भी कुछ दिए हुए हैं उसको देख लेते हैं, जैसे सचल का अचल, देखिए अचल अभी आया था विकल्प में, सचल का अचल होता है विलोम, चंचल का विलोम शांत होता है, चेतन का विलोम अचेतन होता है, अस्थावर का विलोम जंगम होता है। 90 नंबर, निम्नलिखित में से शुद्ध शब्द है, तो फिर वही देखिए शुद्ध शब्द पहचानने आ गया, तो कुमुदनी। अब इसको जरूर लिख लीजिएगा, देखिए एक आया था, मैं थोड़ा लिख देता हूँ, आप इसको अभी लिखिए, मैं बोल देता हूँ। क पर बड़ी ऊ की मात्रा और म पर छोटी ऊ की मात्रा और द पर छोटी ई की मात्रा और न पर बड़ी ई की मात्रा, कुमुदनी, ऐसे लिख लीजिए अच्छे से, एक दो बार लिख लीजिए तो प्रैक्टिस हो जाएगा। अब आपको याद आ रहा है, इसमें पता है कन्फ्यूजन क्या होगा, क और म पर जो मात्रा है ना उसी में लोग कन्फ्यूज हो जाएंगे। देख रहे हैं विकल्प भी वैसे ही दिया हुआ है, पहले कुमुदनी में पहले बड़ी ऊ की मात्रा है, फिर छोटी ऊ की मात्रा। अच्छा आपको याद आ रहा है एक शब्द आया था कवियित्री, क्या था कवित्री लिखना, या पर कौन सी मात्रा थी, छोटी की बड़ी, बताइए। आप याद कीजिए, मैं दो दो तीन तीन बार बोला था, य पर छोटी ई की मात्रा, त्र पर बड़ी की मात्रा, य पर छोटी की मात्रा, त्र पर बड़ी, तो कवित्री। तो यही मात्रा में कन्फ्यूजन होता है वहाँ पे एग्जाम में। अब आते हैं 91 पे, निम्नलिखित में से किस शब्द में गुण संधि है, तो देवेंद्र में गुण संधि है। इसमें जो अन्य विकल्प है उसको थोड़ा सा सिर्फ देख लेते हैं, मगर हमारे लिए समझने वाला ये बात है ना कि संधि, समास, क्रिया, ये सब, ये तीन कम से कम अच्छे से तैयार कर लीजिएगा एकदम, ताकि सी सेट इसी से निकल जाए। ज़्यादा नंबर तो लाना नहीं है, क्वालिफाइंग है तो उससे कोई दिक्कत नहीं, लेकिन हाँ अभी जितना अच्छा से तैयार रहेगा फर्स्ट पेपर मेंस वाले में बड़ा अच्छा काम आएगा। अब देखिए तो इसकी व्याख्या छोड़ देते हैं। अब देखिए 92 देखते हैं, शब्द अन्वय का संधि विच्छेद है, तो अनु प्लस अय को अन्वय कहते हैं और ये यन संधि है। अन्वय क्या है? यन संधि, और इसका संधि विच्छेद होता है अनु प्लस अय। कभी कभी पता है सेम क्वेश्चन रिपीट हो जाता है, इसलिए बोल दे रहा हूँ। 93 में बहराइच, सुल्तानपुर, रायबरेली किस बोली के क्षेत्र हैं? तो बहराइच, सुल्तानपुर, रायबरेली अवधी बोली के क्षेत्र हैं। अब पता है इसको कैसे पहचानेंगे? देखिए एक क्या कीजिएगा, वीडियो जैसे ही ख़त्म होगा गूगल में यूपी का मैप ढूंढिएगा, ठीक है, शानदार सा एक मैप ढूंढ लीजिए और उसमें ढूंढिए कहाँ पर है ये, क्या बोलते हैं, बहराइच, सुल्तानपुर और रायबरेली डिस्ट्रिक्ट कहाँ है। अब उसमें ऐसे दिमाग से देख लीजिएगा, अच्छा यहाँ अवधी बोला जाता है, यहाँ अवधी बोला जाता है, तो इससे क्या होगा ना, दिमाग में रहेगा अच्छे से। मैपिंग बहुत ज़रूरी है, कहाँ का जो भी क्वेश्चन हो कहाँ से संबंधित, उसको मैप के थ्रू कोशिश कीजिए, तो मेरे हिसाब से वो ज़्यादा दिमाग में बस जाता है। देखिए किताब तो सबको पता है, वही सारे किताब हैं, सब पढ़ते हैं, लेकिन किसी का नंबर कम, किसी का ज़्यादा, किसी का सिलेक्शन, किसी को सिलेक्शन नहीं, तो ये सब पता है पढ़ने के तरीके पर है। पढ़ने का तरीका जिसको अच्छे से है पता अपने दिमाग के अनुसार, तो उसी का ज़्यादा अच्छा नंबर वहाँ पे आता है। खैर आगे वाले प्रश्नों को देखते हैं। 94 करपट का तद्भव रूप कौन सा है? तो तद्भव अब याद आ रहा है ना, तद्भव, तद्भव किसे बोलते हैं? जो संस्कृत से निकला है शब्द, लेकिन संस्कृत वाले शब्द में थोड़ा परिवर्तन हुआ है। तो करपट ये यहाँ पर शायद तत्सम शब्द है करपट, इसको आप बदल करके कपड़ा के रूप में प्रयोग करते हैं, तो कपड़ा क्या हो गया? तद्भव, और करपट क्या हो गया उस हिसाब से ये तत्सम। एक और इसमें लिखा हुआ है, अभी हम कपूर एक बोलते हैं ना, कपूर, तो कपूर को कर्पूर बोलते थे संस्कृत में, तो कर्पूर हो गया तत्सम और कपूर हो गया तद्भव। तो वही वाली बात हो गया कि संस्कृत वाले सेम शब्द को अगर हम यूज कर रहे हैं तो वो तत्सम, और उसमें परिवर्तन करके यूज कर रहे हैं तो तद्भव। 95 निम्नलिखित में से सकर्मक क्रिया का वाक्य है। अब देखिए पिछले वाले में पूछा था अकर्मक क्रिया, इसमें पूछा सकर्मक क्रिया। तो देखिए वैसे विकल्प के हिसाब से तो बालिका निबंध लिख रही है, ये हो जाएगा सकर्मक क्रिया। हमारे लिए महत्वपूर्ण क्या है, ये जानना कि सकर्मक क्रिया की पहचान कैसे करें। देखिए पहले मैं जो आपको पहले बताया था पूर्व ज्ञान जो आपका है अभी, उसको रिवीजन करा देता हूँ, फिर ये बताता हूँ मैंने क्या बताया था। वो क्वेश्चन था, याद कीजिए, मुझे याद आ रहा है जैसा कि शिशु सो रहा है, तो काम हो रहा था सोने का, और कौन कर रहा था? शिशु। तो मैंने बताया था कि देखिए जो सोने का काम है वो कर्ता के नियंत्रण में नहीं है कि शिशु आज भी अभी दो घंटे में उठ जाए, एक घंटे में उठ जाए या चार घंटे में उठे। तो जो जब कार्य जो क्रिया होती है वो कर्ता के नियंत्रण में ना हो तो बोलते हैं अकर्मक क्रिया। हमें यहाँ पर क्या पहचानना है? सकर्मक क्रिया। तो देखिए काम क्या हो रहा है, निबंध लिखना। कौन कर रहा है? बालिका। तो किस, क्या निबंध का जो जो पढ़ेगा कौन पढ़ेगा? या तो टीचर पढ़ेगा, नहीं तो कोई और व्यक्ति पढ़ेगा। तो प्रभाव किस पे पड़ेगा? किसी और पर पड़ेगा। तो मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि बालिका निबंध लिख रही है, ये सकर्मक क्रिया है। क्यों? क्योंकि प्रभाव दूसरे पर पड़ रहा है, इसलिए ये सकर्मक क्रिया है। जब कोई काम किसी और के द्वारा किया जाए और प्रभाव किसी और पर पड़े तो उसे कहते हैं सकर्मक क्रिया।
अब आते हैं यहाँ पे 96, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य व्याकरण की दृष्टि से अशुद्ध है? तो पहला वाला ये, वह दंड देने के योग्य है, तो ये गलत है। पता है कैसे? इस, इसका सही होना चाहिए था वह दंड देने योग्य है, इसका सही होना था दंड देने योग्य। इसमें दोष ये है कि अतिरिक्त कारक का प्रयोग हो गया है, के यहाँ नहीं होना चाहिए था जो लिखा हुआ है, तो इसको सुधार के लिख लीजिए अच्छे से, बाकी सब सही है तो सही वाला लिखने का प्रैक्टिस कीजिए सिर्फ। 97, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य शुद्ध वाक्य है? तो फिर वही आ गया, मैं सारी रात जागता रहा, तो सी नंबर जो है ये सही शुद्ध है वाक्य। अब फिर क्या लिखा हुआ है, आपको पता ही है कि शुद्ध वाला सिर्फ पकड़ना है, शुद्ध को अपने अंदर मतलब शुद्ध अच्छा प्रैक्टिस करने के लिए। 98 में निम्नलिखित में से कौन सा रात्रि का पर्यायवाची नहीं है? तो समीर जो है वो रात्रि का पर्यायवाची नहीं है, क्योंकि समीर का मतलब हवा होता है, जबकि रजनी, विभावरी, निशी ये सब सब रात्रि का पर्यायवाची है। मृगेंद्र का पर्यायवाची शब्द है, तो मृगेंद्र का पर्यायवाची शब्द है शार्दुल। और भी है, जैसे कि मृगेंद्र का पर्यायवाची शार्दुल के साथ साथ सिंह भी होता है, व्याघ्र भी होता है, पंचमुख भी होता है, मृगराज भी होता है, केसरी भी है, केसी भी है, केहरी भी है, महावीर भी है, ये सब सारे हैं। तो इसको पॉज करके जो व्याख्या में लिखा हुआ है उसको थोड़ा एक दो बार प्रैक्टिस कर लीजिएगा। तो ये हो गया अब हंड्रेड नंबर क्वेश्चन जो कि लास्ट है। निम्नलिखित में से कौन तत्सम शब्दों की जोड़ी नहीं है? तो देखिए फिर आ गया, मैंने क्या बताया था, तत्सम का मतलब क्या, जो शब्द संस्कृत में यूज हो रहे थे सेम हूबहू बिना किसी चेंज के आज भी हिंदी में यूज हो रहे हैं, वो तत्सम कहलाएंगे। और अगर वो शब्द में थोड़ा परिवर्तन हो गया और वो यूज हो रहा है तो उसको कहेंगे तद्भव। तो पूछ रहा है इसमें तत्सम शब्दों की जोड़ी है, तो देखिए कर्म और विद्या ये दोनों क्या है, तत्सम शब्द हैं, जैसे संस्कृत में हो रहा था दोनों ऐसे ही है। मत्स्य और मृग, तो वही शब्द हैं, दोनों तत्सम हैं ये दोनों। फिर क्या लिखा हुआ है डी नंबर में, ज्ञान और क्षेत्र, तो दोनों तत्सम शब्द वैसे ही आज भी यूज हो रहे हैं। लेकिन यहाँ पर लिखा हुआ दधि और भात, तो दधि के साथ ये भात क्या है, भात तद्भव शब्द है, तो ये नहीं हो गया तत्सम, जोड़ा ये नहीं है। दधि तो है तत्सम, लेकिन भात यहाँ पर तत्सम नहीं है, तद्भव शब्द है, तो इसलिए दधि की जगह भक्त होना चाहिए था तब होता, तो इसलिए इसका आंसर विकल्प भी हो जाएगा। आपको वीडियो कैसा लगा आप ज़रूर बताइएगा, अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। आप डिसलाइक भी कर सकते हैं, कोई समस्या नहीं है इसमें, बस कारण ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।